नमस्कार, आज अपन बात करेंगे एक विशेष टॉपिक इमोशनल लोगों के बारे में। इमोशनल लोग पता है आपको, आम लोगों से थोड़े अलग होते हैं। इमोशनल लोग बहुत ही छोटी-छोटी बातों पर इमोशनल हो जाते हैं। छोटी-छोटी बातों में उनकी आंखों में आंसू की धाराएं बहने लगती है। वो दूसरे आम इंसान से अलग होते हैं। कुछ उनकी अलग भावनाएं होती है, कुछ अलग उनका बिहेवियर होता है, कुछ उनके सोचने की शक्ति कुछ दूसरों से अलग होती है। वो हर तरीके से हर किसी मैटर को एक इमोशनल रूप में देखते हैं। बहुत से लोग कुछ भी कार्य करते हैं तो वो उनका जो देखने का नज़रिया होता है वो अलग होता है, लेकिन इमोशनल लोगों का जो नज़रिया होता है ना, हर कार्य में इमोशनल होता है। आखिर इमोशनल लोग ऐसे क्यों होते हैं? वो हर तरीके से ऐसा क्यों सोचते हैं? उनके मन में ऐसी इमोशनल भावनाएं क्यों भरी होती है? आज अपन उनके बारे में बात करेंगे कि इमोशनल लोगों की क्या निशानियां हैं, आखिर वो ऐसा क्या करते हैं कि उनका मन इमोशनली भरा रहता है। इमोशनल लोग होते हैं ना, वो हर किसी के प्रति दया भाव रखते हैं। ध्यान रखना, जो इंसान अगर आपको इमोशनल लगता है ना, 99% वो हमेशा दूसरों के प्रति दया भाव रखेगा। उसके मन में कभी भी छल कपट नहीं होगा। एक सर्वे कहता है कि इमोशनल लोग अधिकतर लोगों के प्रति काइंडनेस रखते हैं, एक दयालुता रखते हैं। उनके मन में वो छल कपट की भावना नहीं होती, वो सीधे सिंपल होते हैं। अगर उनको छोटी सी भी कोई बात अगर दिल पे लग जाए और छोटी सी भी उनको कुछ कह देते ना, तो उनके मन इमोशनल से भर जाता है और आंखों से आंसू बहने लगते हैं। इसलिए इमोशनल लोग है ना, हमेशा दया भाव रखते हैं। इमोशनल लोग रिश्तों को चलाने के लिए परेशान रहते हैं। इमोशनल लोग हमेशा जो रिश्ते समाज में होते हैं, दोस्त के प्रति होते हैं या ऑफिस में होते हैं, कहीं पे भी होते हैं, वो रिश्ते को तोड़ना नहीं चाहते हैं। वो उस रिश्ते को किन्हीं, किसी भी कंडीशन में, इन एनी कंडीशन वो चलाना चाहते हैं। वो एक समाज के डर से, वो एक अपने आप के अंदर की एक भावना से उनको एक डर लगता है कि यार ये रिश्ता नहीं टूटना चाहिए, और उस रिश्ते को चलाने के लिए वो परेशान रहते हैं। वो एक इमोशनली उस रिश्ते से टचिंग हो जाते हैं। इसीलिए वो कोई भी रिश्ता अगर एक बार उनसे इमोशनल लोगों से कोई भी रिश्ता जोड़ देना, तो फिर वो रिश्ता तोड़ना नहीं चाहते। इमोशनल लोग वो किसी भी कंडीशन में उस रिश्ते को बनाए रखते हैं, चाहे सामने वाला इनको उनको कितना भी टॉर्चर करे या कितना भी परेशान करे या कुछ भी करे, लेकिन in any condition, in any situation वो चाहते हैं कि वो रिश्ता बना रहे। इसलिए इमोशनल लोग रिश्ता बनाने के लिए, रिश्ता चलाने के लिए हमेशा परेशान रहते हैं। इमोशनल लोग अधिकतर उन चीज़ों का भी दोष अपने ऊपर ले लेते हैं जिनकी उसमें कोई गलती नहीं होती। उनको लगता है कि यार कि जैसे दो जनों के बीच में कोई लड़ाई हुई और उनको लगता है कि यार नहीं यार उसकी गलती नहीं, मेरी गलती। इमोशनल लोग हैं ना, हमेशा दूसरों की गलतियाँ भी अपने ऊपर मतलब ले लेते हैं। उनको ऐसे लगता है कि यार नहीं यार उसने ये नहीं किया होगा, मैंने किया होगा। क्यों? क्योंकि उनके अंदर एक इमोशनली ये भावना होती है, ये ऐसी इमोशंस होते हैं कि उनको लगता है कि यार नहीं यार ये गलती उसने नहीं की होगी, ये गलती शायद मेरे से हुई। वो दूसरों का दोष भी अपने ऊपर लेने की कोशिश करते हैं, इसलिए क्योंकि वो इमोशंस से भरे हुए होते हैं। तो इमोशन लोगों की सबसे बड़ी बात ये होती है कि वो दूसरों की गलतियाँ भी अपने ऊपर ले लेते हैं। इमोशंस वाले लोग क्या करते हैं, अपनी भावनाओं को खुल के व्यक्त नहीं करते। इमोशनली लोग जब आप किसी दस लोगों के साथ में खड़े होते हैं ना, तो हमेशा अधिकतर वो चुप रहना पसंद करते हैं। वो ज़्यादा बकर बकर बोलना पसंद नहीं करते। वो दस लोगों के सामने अपनी भावनाएं कभी भी प्रकट नहीं करते हैं, वो हमेशा वहाँ पर चुप रहते हैं। इमोशन लोगों की सबसे बड़ी खासियत है, उनकी खासियत है चुप रहना। वो दूसरों को लोगों के सामने इतना नहीं बोलेंगे, लेकिन हाँ वो ज़रूर बोलेंगे। वो उनके कोई फैमिलियर दोस्त होंगे या उनके कोई खास मित्र होंगे, उनके सामने वो ज़रूर खुलकर बात करेंगे। वो किसी भीड़ के सामने या किसी अनजान दस लोगों के सामने या किसी जैसे बहुत सारे मित्र इकट्ठा हुए, वहाँ अपनी भावनाएं वो उजागर नहीं करेंगे, वो हमेशा उस वक्त चुप रहेंगे। इमोशनली लोगों की एक आदत होती है कि वो लोगों के सामने हमेशा चुप रहते हैं और अपनी भावनाओं को दबा कर रखते हैं। लेकिन हाँ, जब भी उनके कोई ओरिजिनल फ्रेंड या कोई खास फ्रेंड हो तो उनके सामने वो अपनी भावनाएं ज़रूर बात बताते हैं और ज़रूर उनसे खुलकर बातें करते हैं। इमोशनली लोगों की सबसे बड़ी आदत होती है वो हर किसी की मदद करते हैं और बिना किसी दूसरों की उम्मीद से, मतलब कि हर किसी की मदद कर लेंगे लेकिन बिना कुछ वापस पाए। मतलब वो ऐसे किसी की मदद नहीं करेंगे हाँ यार मुझे उसकी मदद करनी चाहिए यार भविष्य में मेरे, मेरे काम आएगा। वो कभी ऐसा नहीं सोचते हैं। वो बिना कुछ वापस पाए हुए उसकी उम्मीद के बिना दूसरे लोगों की मदद करते हैं। इमोशनली लोगों में एक सबसे बड़ी ये खूबी होती है, वो बिना किसी स्वार्थ के, बिना किसी लोभ के दूसरों की मदद करते रहते हैं। उनके मन में एक दयालुता की भावना होती है, इसलिए वो हमेशा दूसरे लोगों की मदद करते रहते हैं। और ज़रूरी नहीं कि वो ऐसा कभी नहीं सोचते कि यार वो इंसान मेरे काम आएगा, वो मेरे वापस मदद करेगा, वो ऐसा कभी नहीं सोचते। वो बिना किसी मदद के उम्मीद के उन लोगों की मदद करते रहते हैं।